Hello everyone, welcome to ExamVat. और आज हम बात करेंगे doon university के बारे में, doon university के एंट्रेंस एग्जाम्स को लेकर, और यहाँ हम कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स को लेकर बात करेंगे क्योंकि doon university के एप्लीकेशंस जो हैं वो फिल हो रहे हैं। पहले मैं doon university के बारे में बता दूं ये क्या है, इसका किस तरह का फीस स्ट्रक्चर है, तो थोड़ा उसके बारे में ब्रीफ दे देता हूं आपको। उसके बाद मैं आगे सब्जेक्ट्स की चर्चा करूंगा और साथ ही साथ आपको बताऊंगा आप तैयारी कैसे करें, सिलेबस कैसा है, उन सब के ऊपर हम बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं doon university की बात करूँ तो एक स्टेट यूनिवर्सिटी है जो कि देहरादून में है। इसका एस्टेब्लिशमेंट 2005 में हुआ था, जो उत्तराखंड सरकार है उसके द्वारा। लेकिन यहाँ पे कुछ कोर्स ऐसे हैं कि वहाँ ऑल इंडिया से स्टूडेंट्स उसमें एडमिशन लेते हैं। अब हम बात करते हैं उस यूनिवर्सिटी के कुछ कोर्सेज पे जाने से पहले उसके फीस स्ट्रक्चर की। बहुत सारे स्टूडेंट जो हमारे देश में लैंग्वेज पढ़ना चाहते हैं वो मोस्टली JNU और दूसरा यूनिवर्सिटी जो पसंदीदा है वो EFLU में अप्लाई करते हैं, और कुछ लोग जामिया भी अप्लाई करते हैं वहाँ की लैंग्वेजेस में। लेकिन अगर आपका इन तीनों में सिलेक्शन नहीं होता आपकी मन पसंदीदा लैंग्वेज में, तो आपके पास एक और बेहतरीन ऑप्शन है, वो है आपके पास दून। ठीक है, doon university, इसके कौन कौन से कोर्स जो बीए के ज़्यादा फेमस हैं उन पे मैं बात करूंगा, क्योंकि यहाँ मैं सिर्फ JNU ओरिएंटेड और लैंग्वेज ओरिएंटेड कोर्सेज की बात करने वाला हूँ, अदर कोर्सेज की बात नहीं करने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि बीए ऑनर्स यहाँ किस किस सब्जेक्ट में करवाया जाता है। तो बीए ऑनर्स यहाँ पे इंग्लिश में करवाया जाता है, उसके साथ साथ जापानीज लैंग्वेज में, स्पेनिश में, जर्मन में, और आपका लास्ट जो है वो है चाइनीज़ लैंग्वेज में। ठीक है, तो आपका यहाँ पे इन अलग अलग जो सब्जेक्ट्स में एक इंग्लिश, उसके अलावा चार फॉरेन लैंग्वेजेस में यहाँ पे बीए का कोर्स आपको करवाया जाता है। पहली बात, अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया और आप इन चारों लैंग्वेजेस में किसी भी लैंग्वेज में बैकअप के तौर पर किसी यूनिवर्सिटी को रखना चाहते हैं, तो मेरी पर्सनल एडवाइस आपको ये है कि आप दून में अप्लाई जरूर करिए। ठीक है, लास्ट डेट दून में फॉर्म अप्लाई करने का जो है वो 16 जून है। ठीक है, और एंट्रेंस की अगर हम बात करें तो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में इसका एंट्रेंस हो जाएगा और फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 2022 को रिजल्ट्स डिक्लेयर हो जाएंगे, यानी कि जो आपका सीट है स्टूडेंट्स का, सिलेक्टेड स्टूडेंट, वो पब्लिश हो जाएगा। ओके, सो यहाँ आपको तीन चीज़ें क्लियर हो गई। एक तो आपका लास्ट डेट कब है, एंट्रेंस कब होगा और रिजल्ट कब आएंगे, और लैंग्वेज क्लियर हो गए। अब मैं बात करता हूँ सिलेबस पे। आखिर आप, क्योंकि अगर हम 2020 का देखें, 2020, 2021, ये दो ईयर यहाँ पे एंट्रेंस नहीं हुआ कोविड की वजह से। ठीक है, एंट्रेंस नहीं हुआ क्योंकि कोविड था। लेकिन यहाँ पे लास्ट टू इयर्स में परसेंटेज बेस्ड एडमिशन हुए। ठीक है, परसेंट बेस्ड जो है एडमिशन्स यहाँ पे हुए थे। ओके, अब 2022 में फिर से एंट्रेंस होने जा रहा है। अब एंट्रेंस का सिलेबस मोस्टली स्टूडेंट्स को नहीं पता है कि एंट्रेंस का आखिर सिलेबस क्या है, तो वो जान लेते हैं हम। अगर आप BA लैंग्वेज में जा रहे हैं तो आपका ठीक वही पैटर्न फॉलो करना है जो JNU फॉलो किया करता था। JNU जो फॉलो करता था आपको क्या होता था उसमें, जैसे आपको कंट्री रिलेटेड जीके पढ़ना पड़ता था, ठीक है, सी जीके शॉर्ट फॉर्म में कंट्री रिलेटेड जीके पढ़ना पड़ता था, स्पेसिफिक कंट्री, आप जिस सब्जेक्ट में अप्लाई करते हो सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको जीके पढ़ना होता था। और JNU का पेपर भी कॉमन होता था। और यहाँ आपको इन कंट्री से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, खासकर जापानीज, स्पेनिश, जर्मन और चाइना, इन चारों कंट्री से रिलेटेड जो जीके है उसको कवर करना होगा, ठीक है। पहला तो स्टेप ये है कि आप कंट्री जीके पर काम करिए, चाहे उसका जियोग्राफी है या फिर उसका History है, या फिर आप अगर हम बात करें उसका पॉलिटिकल चेंजेस जो भी हैं, जो कि पहले JNU के सिलेबस में होते हैं लेकिन CUET में आने की वजह से यहाँ पे वो अब नहीं रहा है। तो the most important thing, the country GK is very important in Doon University entrance exam. And the another thing is the current affairs as well as for country, uh, जो करंट अफेयर आपका कंट्री रिलेटेड वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो पॉइंट्स हैं आपके, इनको अच्छे से आपको कवर करना है, पहला स्टेप। तो आपका जीके वाला पार्ट यहाँ पे कवर होता है। दूसरा पार्ट आता है आपका जो न्यूमेरिकल एबिलिटी में कुछ आता है, रीजनिंग वगैरह आता है, उससे रिलेटेड पार्ट्स भी आपको कवर करना है, ठीक है। और रीजनिंग के अलावा एक जो लास्ट पार्ट आपके पास बचता है वो बचता है इंग्लिश ग्रामर का, ठीक है। अब इंग्लिश की अगर बात करें हम तो इंग्लिश ग्रामर आपको पता है कि चाहे CUET का एग्जाम दीजिए, कहीं भी दीजिए, JNU के लिए भी जो अप्लाई कर रहे हैं CUET के थ्रू, यहाँ पे भी क्या आ रहा है, जो इंग्लिश है वो ऑलरेडी आ रहा है। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ तो क्लियर है कि हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि अपने एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए पढ़ रहे हैं वो चीज़ें हमें फिर से देखनी है, कोई ऐसा नया नहीं देखना है। लेकिन हाँ, नया क्या देखना है, जो स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं लैंग्वेज कोर्सेज में, यहाँ पे जापानीज़ बहुत अच्छा कोर्स है, स्पेनिश भी ठीक है, जर्मन और चाइनीज़ भी ठीक ठाक है, लेकिन जापानीज़ और स्पेनिश यहाँ का काफ़ी बेहतर है। तो जो लोग जापानीज़ या स्पेनिश में जाना चाहते हैं और एक बैकअप रखना चाहते हैं किसी यूनिवर्सिटी का कि अपना एक साल वेस्ट ना हो, then Doon University is most useful for this student. और कहीं ना कहीं आप उसमें अप्लाई करिए। हाँ, थोड़ा एक्सपेंसिव ज़रूर है, JNU जैसी यूनिवर्सिटीज़ में काफ़ी मिनिमम टू मिनिमम खर्चे में आप अपना ग्रेजुएशन पूरा करते हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं चार्जेस थोड़े ज़्यादा हैं, तो वो आपको देखना होगा, लेकिन अफोर्ड हो जाता है। दूसरा, आपको पेपर का पैटर्न समझ में आ गया कि कंट्री जीके आपको पढ़ना ही है, इंग्लिश ग्रामर पढ़ना है, रीजनिंग भी आपको पढ़ना होगा। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके लिए कुछ ऐसा डिफरेंट नहीं है कि आपको डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़े, खासकर doon university के एंट्रेंस एग्जाम में। ओके, मोस्टली यहाँ पे अगर हम सीट्स की बात करें तो सीट्स मोस्टली लैंग्वेज प्रोग्राम्स में 25 ईच हैं, ठीक है। तो वो आप देख सकते हैं अपना सीट्स वगैरह, उसका जो प्रोस्पेक्ट्स है वो ऑलरेडी EXAMVAT ऑफिशियल Telegram Channel में अपलोड किया हुआ है, तो आप वहाँ से उसे ले सकते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ CUET बेस्ड, अगर आपको CUET बेस्ड एक मॉक टेस्ट देना है तो इस संडे यानी कि 5 जून को शाम को 5 बजे एक फ्री मॉक टेस्ट होने जा रहा है EXAMVAT की तरफ से, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और उसका लिंक अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको EXAMVAT ऑफिशियल जो Telegram Channel है वो ज्वाइन करना होगा। करंट अफेयर का पीडीएफ वहाँ पे अपलोड कर दिया गया, वो भी आप ले सकते हैं वहाँ से जाके। और भी बहुत सारे वेबिनार्स की इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ मिलती रहती है। जामिया के फ्री कंटेंट जो है वो अवेलेबल है वहाँ पे, वो ले सकते हैं आप जाके। बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो आपको फ्री में अवेलेबल हो रही हैं EXAMVAT पे, तो EXAMVAT ऑफिशियल जो Telegram Channel है उसे ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और doon से रिलेटेड भी हम आपको कंटेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन बहुत जल्दी यहाँ प्रोवाइड कराएंगे ताकि आप doon भी आसानी से क्रैक कर पाएँ। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं doon University को लेके और जो एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, EXAMVAT के साथ जुड़े रहिए। आपको यहाँ पे उससे रिलेटेड जो भी डिटेल्स हैं, सिलेबस और खासकर क्या पढ़ना है, क्या छोड़ देना है, उन सब पे आपको आने वाले दिनों में वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you very much for joining us. And कहीं ना कहीं अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए हुए बिना मत जाइएगा, और साथ ही साथ EXAMVAT ऑफिशियल जो हमारा Telegram Channel है उसको ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि कंटेंट आपको वहीं मिलने वाला है। बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस वेबिनार्स की वो सब वहीं मिलने वाली है। अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करिए। सिलेबस से रिगार्डिंग कोई भी डाउट अगर आपकी है तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा, ताकि आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकें। हमारे Contact Details भी आपको दिए गए हैं, तो उन पर आप व्हाट्सअप करके अपनी क्वेरी जो है वो पूछ सकते हैं। So see you and wish you all the best for Doon University entrance exams as well as for CUET. Thank you.